नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज देखते हैं लंच बॉक्स में क्या है। तो देखिए, मैंने सबसे पहले ये क्यूट सा लंच बॉक्स ले लिया है और इसमें सबसे पहले हम रखेंगे ये बढ़िया सा लच्छा पराठा। इसी के साथ ना मैंने यहाँ पर ये रख दी है बढ़िया सी बरवा बेसन मिर्ची, जो पराठे के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। और इसी के साथ ये लहसुनी आलू की सब्ज़ी, इसका तो क्या स्वाद है और ये इतनी जल्दी से बन जाती है ना। तो ये देखिए लंच बॉक्स मैंने पैक कर लिया और रख दी है ये पानी की बॉटल। और ये इतना बढ़िया लंच बॉक्स बनाना, मैं हर बार लंच बॉक्स बनाती तो सोचती हूँ आपके साथ भी कुछ ना कुछ शेयर करूँ, तो सोचा आज ये बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे ये लहसुनी आलू, जो इतने बढ़िया लगते हैं ना। उसके लिए आपको पाँच से छः उबले हुए आलू यानी कि बॉइल्ड पटेटोज़ ले लेने हैं, इसे छील कर काट लेना है। एक बर्तन में आपको एक गिलास पानी में सूखी लाल मिर्च डाल देनी है, चार से पाँच, और इसे आपको पका लेना है तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद एक मिक्सर जार में पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ और ये पकी हुई हरी मिर्ची, और ये जो हरी मिर्ची के अंदर हमने पानी डाला था ना, बस ये एक चौथाई कप जितना पानी डालकर ढककर हम इसे पीस लेंगे। गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे, दो चम्मच तेल डालेंगे, जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच हींग और ये जो पेस्ट बना के रखी थी वो डाल दीजिए, एक मिनट तक भून लीजिए। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद ये एक चौथाई कप इसके अंदर पानी डाल दीजिए और ये उबले हुए आलू डालकर दो से तीन मिनट तक इसी तरह से मिक्स कीजिए, थोड़े से धनिया के पत्ते डालकर, और ये तैयार है। अब इसे और चटपटा बनाने के लिए आधा नींबू का रस इसके अंदर डाल दीजिए और ये तैयार है लहसुनी आलू, बहुत ही अच्छे लगते हैं। अब चलिए बना लेते हैं बेसन भरवा मिर्ची। उसके लिए गोल बनाएंगे तो एक बाउल में आपको एक कप बेसन, स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच तेल, थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालें और गोल बना ले। इसके लिए ना ही ज़्यादा गाढ़ा गोल होना चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला, मीडियम होना चाहिए। कोई भी बेसन की गुठलियाँ नहीं रखनी है, बस लम्स फ्री बैटर बना लीजिए। उसके बाद देखिए हरी मिर्ची लेनी है आपको अच्छी क्वालिटी की, इसे अच्छे से वॉश करके पानी से कपड़े से पोंछ लेना है। डंठल के साथ ही बीच से कट लगा लेना है, पूरे तक नहीं आधे तक ही। और ये जो गोल बनाया था ना हरी मिर्ची के अंदर अच्छे से इस तरह से आपको भर देना है। और ये जो बेसन भरवा मिर्ची है इतनी बढ़िया लगती है ना खाने में, बहुत ही चटपटी लगती है। देखिए इस तरह से सारी मिर्ची को भरने के बाद गैस को ऑन कर लेंगे, कढ़ाई रख देंगे, एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, जैसे ही गर्म हो जाए हरी मिर्ची डाल दे, ढककर एक बार मिक्स कर ले, ढककर इसे धीमी आंच पर पकाना है टोटल चार से पाँच मिनट तक। तकरीबन दो मिनट हो गए तो उसे मिक्स कर लेंगे, इसे फिर से ढककर पकाएंगे। देख सकते हैं अच्छे से ये क्रिस्पी हो गए। बस इस तरह से ये क्रिस्पी हो जाए तो आधा नींबू का रस डाल दीजिए, इससे चटपटे हो जाएंगे और मिक्स कर लीजिए। तैयार है बेसन भरवा मिर्ची। अब बनाएंगे लच्छा पराठा। उसके लिए बाउल में आपको डाल देना दो से तीन कटोरी गेहूं का आटा, स्वाद के अनुसार नमक, एक से दो चम्मच जितना तेल, अच्छे से मिला लीजिए। थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना है, ना ही ज़्यादा सख्त ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम आटा गूंद ले। फिर थोड़ा सा तेल लगा कर आटे को अच्छे से मसल ले। मसलने के बाद फिर से थोड़ा सा तेल लगा लेना है ऊपर और ढककर इसे पाँच से दस मिनट तक रख देना है।
पाँच से दस मिनट के बाद आटे को एक बार अच्छे से मसल लेना है। इसमें से हम बड़ी सी लोई निकालेंगे क्योंकि लच्छा पराठा जो है ना थोड़ा सा मोटा और बड़ा होता है। दोनों तरफ़ सूखा आटा लगाकर इसे हमें बेल लेना, ना ही ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला, मीडियम। इस पर हाथों की मदद से ही तेल लगा ले, थोड़ा सा नमक डाल दे और थोड़े से धनिया के पत्ते। हाथों की मदद से क्या होता है ना कि अच्छे से हर कॉर्नर्स पर चला जाता है। बीच में अपनी उंगली से होल करते हुए इसे इस तरह से गोल गोल में हमें फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से करने के बाद बीच से तोड़ ले और इस तरह से रोल कर लीजिए जैसे मैं कर रही हूँ। फिर दोनों तरफ़ आपको सूखा आटा छिड़क लेना है और इसे बेलना है। और अब इसे ज़्यादा पतला नहीं, मोटा ही रखना है, नहीं तो इसके लच्छे नहीं अच्छे होंगे। अच्छे गर्म तवे पर इसे डाल दीजिए और जैसे ही हल्का हल्का सिकना शुरू हो जाए तो इस पर तेल भी लगा सकते हैं, घी भी या मक्खन भी। मैंने तेल का ही इस्तेमाल किया है, पर ध्यान रखिएगा इसे आपको ज़्यादा नहीं बेलना है और ये काफ़ी मोटा होता है तो इसलिए आपको इसे अच्छे से सेकना है ताकि ये कहीं से कच्चा ना रहे। देख सकते हैं सेक कर तैयार। इसी तरह से मैंने ये सारे लच्छा पराठा बना लिए। चलिए लंच बॉक्स पैक करते हैं। देख सकते हैं मैंने ये लंच बॉक्स ले लिया और इसकी खास बात ये है कि ये तीन कंपार्टमेंट में आ जाता है और काफ़ी क्यूट भी लगता है और काफ़ी अच्छा भी है। दो जने इसमें से खा सकते हैं। मैंने इसे ऑफलाइन बाय किया था, आप इसे ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तीनों चीज़ें देखिए मैंने डाल दी। स्पून भी आता है तो काफ़ी अच्छी बात है, बस पैक कर लीजिए। और ये पानी की बॉटल भी मैंने रख दी है। लीजिए तैयार है ये आज का लंच बॉक्स, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसे लगी recipe. अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.